जय हिंद दोस्तों, आज की हमारी स्टडी का जो टॉपिक है, जिन दो स्टॉक्स पे हम स्टडी करने वाले हैं, पहला स्टॉक है Indian Energy Exchange और दूसरा स्टॉक है नज़ारा टेक्नोलॉजीज। एंड अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं हम करते क्या हैं। पूरी कोशिश करते हैं कि एकदम सरल भाषा में, एकदम सरल मैनर में टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स को स्टडी करें एंड लेवल्स को समझने की कोशिश करते हैं। एंड पिछले दिनों जिन स्टॉक्स पे स्टडी की थी उसका अपडेट पेश करूँगा। अपडेट कुछ ऐसा है, पहले उन स्टॉक्स का नाम जहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है, GR infra 1788 निकालने की कोशिश, फिर इंडियन होटल्स 182.8 उसके ऊपर काम कर रहा है, फिर हिंदाल्को 478.3 उसके ऊपर जाने की पूरी कोशिश, फिर हैप्पीएस्ट माइंड्स 1341 को भी निकालने की कोशिश। नेक्स्ट जहाँ पे टारगेट हिट हो गया है उसकी बात करेंगे, अवध शुगर 495 हिट हो गया है, फिर AB capital 130 का टारगेट हिट हो गया है, फिर TCS 3830 रुपये उसको भी हिट कर दिया है। नेक्स्ट ऐसे स्टॉक का नाम लूँगा जहां पर टारगेट भी हिट हुआ है एक सेशन में एंड ब्रेकआउट भी हुआ है स्टॉक का, और स्टॉक का नाम है FL India. 1219 का एक रेजिस्टेंस था उसको निकाल दिया है एंड पहला टारगेट 1280 उसको भी स्टॉक ने हिट कर दिया है। सो फंडामेंटली इस तरह के मजबूत स्टॉक्स में रहिए, उससे होगा क्या, लेवल्स तो पता चलेंगे कहाँ पे स्टॉक जाने वाला है, बट हाँ जो आपकी रिस्क होगी आपको पता रहेगी एंड स्टॉप लॉस भी आप खुद से सेट करना सीख जाएंगे। तो अच्छे स्टॉक्स में रहेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। एंड अगर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो अभी हमारे सामने IEX यानी कि Indian Energy Exchange जो है उसका चार्ट हमारे सामने पेश है। अच्छा, और एक चीज़ बता दूँ, पिछले दिनों स्टॉक जो है बोनस शेयर्स भी इशू किए गए थे, सो उसका जो है इफेक्ट भी आपको शायद यहाँ देखने मिलेगा, because पिछले दिनों आप सोचोगे 700 रुपये के आसपास स्टॉक काम कर रहा था एंड अभी 260 के आसपास कैसे दिख रहा है। सो अभी हम स्टडी जो है स्टॉक पे शुरू करने वाले हैं। एंड पिछले दिनों स्टॉक देखिए सबसे पहले किस तरह से काम कर रहा था, टूल्स को भी हम यूज़ करेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले देखिए स्टॉक ने जो है यहाँ पे किस तरह से अपनी एक कर्व पैटर्न को कंप्लीट किया है। देखिए एक छोटी सी कर्व पैटर्न को कंप्लीट कर दिया, कंप्लीट। इसको मैं सेट कर देता हूँ थोड़ा सा, इसको मैंने कर दिया सेट, ये हो गया सेट। अब पिछले दिनों स्टॉक का ट्रेंड किस तरह से था, बेसिक ट्रेंड देखिए, छोटा बेसिक ट्रेंड लाइन में ड्रॉ करूँगा, ट्रेंड लाइन बना लिया, पता चल रहा है ट्रेंड जो है स्टॉक का ऊपर ही है। अब पिछली बार स्टॉक ने जब बड़ा ब्रेकआउट दिया था, यहाँ पे देखिए ये वाला सेशन बड़ी तेज़ी कौन से वाले सेशन में देखने मिली थी, एक बेसिक ट्रेंड लाइन देखिए ड्रॉ करूँगा। सबसे पहले ये वाला सेशन देखिए 10 दिसंबर बढ़िया तेज़ी हुई थी 10% की, बट वो दो सेशंस के लिए वहाँ पे स्टॉक टिका एंड फिर नीचे आ गया। सो पिछली बार इस रेंज में जहाँ पे स्टॉक को रेजिस्टेंस मिला था, फिर से हम उसी रेजिस्टेंस को पकड़ेंगे। एंड सबसे पहले मैं लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, देखिए लाइन ड्रॉ कर देता हूँ इस प्राइस रेंज के आसपास, और लाइन है ये कौन सा सेशन है? सेशन है ये 17 नवंबर। जी हाँ, 17 नवंबर की क्लोजिंग 272.2। मैं एक बेसिक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ ताकि समझने में आसानी होगी। देख लीजिए 272। एंड अगर आप चार्ट पैटर्न को समझते होगे तो आपको समझ में आ गया होगा अब तक कि स्टॉक जो है असेंडिंग ट्रायंगल की जो पैटर्न है उसमें यहाँ पे काम कर रहा है। देखिए असेंडिंग ट्रायंगल के पैटर्न जो है उसमें स्टॉक काम कर रहा है। अब धीरे धीरे उसको निकालने की कोशिश करेगा। अब सबसे पहले जो लेवल है उसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एंड it is 272.2। जब तक इसके ऊपर स्टॉक नहीं निकलेगा तब तक बड़ी तेज़ी की संभावना नहीं होने वाली है। जी हाँ, 272.2 ये एक ऊपर की तरफ बैरियर बन गया, एक स्पीड ब्रेकर बन गया। इसको ध्यान में रखना है, नोट करना है। अब नीचे की तरफ स्टॉप लॉस है, वो कौन सा लेवल है? वो है 250 रुपीज़, 250 रुपये। ये पिछले कुछ सेशंस का लो है। अब ये एक रेंज बन गया है किनके लिए? ट्रेडर्स के लिए, जो 2 दिन से लेकर 5 दिन तक काम करते हैं। 272 के आसपास आ गया तो प्रॉफिट बुकिंग देखने मिलेगा एंड 250 रुपये के आसपास आ गया तो आपको थोड़ी खरीदारी देखने मिल सकती है। तो इस तरह आप रेंज को प्ले कर सकते हैं, मतलब कॉन्ट्रा काम कर सकते हैं। अब शॉर्ट टर्म की बात करेंगे, यानी कि 1 महीने से लेकर 3 महीने तक अगर 272.2 उसके ऊपर बंद होना शुरू होता है, यानी कि क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेकआउट मिल जाता है, तो स्टॉक कहाँ तक जा सकता है? स्टॉक जा सकता है जिस रेंज में वो है 285 एंड 300। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, 285 एंड 300। बहुत ही कॉन्जर्वेटिव ये रेंज आपको लगेगी, क्योंकि जिस स्पीड से आप ये स्टॉक भागता है अगर आप रेगुलरली फॉलो करते होंगे तो हो सकता है कि ये जो टारगेट है या फिर ये रेंज है बहुत कम समय में आपके सामने आते हुए दिख सकती है। तो ध्यान में रखिएगा 285 एंड 300 ऊपर की तरफ की रेंज या फिर दो टारगेट का है या फिर एक रेजिस्टेंस का है, या जहाँ पे स्टॉक जाके सेटल हो सकता है। नेक्स्ट, आने वाले समय में जिनको इन्वेस्टमेंट करना है, गिरावट होती है इस स्टॉक में, तो गिरावट कौन से लेवल के आसपास कर सकते हैं? 240, 215 इस रेंज के आसपास स्टॉक मिलता है तो आप बिना किसी झिझक के, बिना किसी इन्विटेशन के आप जो है यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एंड इन्वेस्टमेंट जो है हम किसे कहेंगे, जो कम से कम 3 महीने के लिए होल्ड करते हैं उस टाइम फ्रेम को हम इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं। साथ ही रिक्वेस्ट करूंगा, हर 3 महीने में कंपनी के रिजल्ट्स आते हैं, बेस्ड ऑन that अपनी पोजीशन के ऊपर जो भी एक्शन की ज़रूरत है उसको भी आपको ज़रूर लेना है, इस बात को भूलना नहीं है। सो फंडामेंटली बहुत ही बढ़िया स्टॉक है। इस तरह के स्टॉक्स जो है पोर्टफोलियो में होने चाहिए। इससे होगा क्या, आपका रिस्क डाइवर्सिफाई हो जाएगा। एंड जब भी आपको यहाँ पे देखिए एक और एक कर्व पैटर्न बनाता हूँ, स्टॉक जो है इस तरह से जाने की कोशिश कर रहा है, देख लीजिए कर्व पैटर्न को समझिए आप, नीचे से वहाँ से मतलब करेक्शन शुरू हुआ, एक बेस बनाया एंड फिर से कर्व बनाते हुए ऊपर की तरफ निकल गया। तो जैसे मैं कह रहा था इस तरह के स्टॉक्स को पोर्टफोलियो में रखिए। अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे।
एंड आगे बढ़ने से पहले एक अपडेट, और अपडेट ये है, हमारे चैनल पे सबसे पहले तो जो भी जानकारी आपके सामने वीडियो के माध्यम से पेश की जा रही है उसमें से कोई भी जानकारी स्पॉन्सर्ड नहीं है। जो डीमैट अकाउंट ओपनिंग की ऑफर मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर हमारे रेफरल लिंक से अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं तो जी हाँ, कुछ फ़ायदा हमारा हो जाता है। एंड ऑफर क्या है? ऑफर ये है, सबसे पहले तो अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है, 5paisa.com की तरफ से है। नेक्स्ट, जैसे ही आपका अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो गया, आपके अकाउंट में 250 रुपीज़ क्रेडिट किए जाएंगे 5paisa.com द्वारा एंड उन पैसों से आप आपकी पसंद के शेयर्स खरीद सकते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, ब्रोकरेज चार्जेस पहले महीने के लिए 0 rupees per order and second month से it is 20 rupees per order. ये पूरा ऑफर 5paisa.com की तरफ से है। आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर अकाउंट ओपन करने का मन बनाते हैं तो उनके वेबसाइट पर जाइए, लेटेस्ट ऑफर को जानिए, समझिए, फिर ही अकाउंट ओपन कीजिएगा। एंड जैसा मैंने कहा, हमारे रेफरल लिंक से अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं तो हमारा कुछ फ़ायदा हो जाएगा। अब जल्दी से दूसरे स्टॉक पर जाते हैं। स्टॉक का नाम है नज़ारा टेक्नोलॉजीज़ एंड ये स्टॉक जो है अप्रैल महीने में लिस्ट हुआ था तकरीबन 2000 के आसपास। एंड स्टॉक किस तरह से काम कर रहा है देखिए, सबसे पहले एक रेंज में फंसा हुआ है। मैं रेंज सबसे पहले आपके सामने ड्रॉ कर देता हूँ। अगर कल की स्टडी आपने देखा होगा तो देवयानी इंटरनेशनल का स्टॉक भी लंबे समय के लिए एक रेंज में फंसा हुआ था। देखिए रेंज से फिर निकला, ऊपर की तरफ गया एंड तकरीबन 3300 रुपये का हाई लगा दिया पिछले दिनों। जी हाँ, 3300, देखिए 3300 रुपये के आसपास हाई लगा दिया। अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे देखिए फिर से स्टॉक जो है यहाँ पे करेक्ट होने के बाद एक छोटी सी रेंज में फंस गया है। यहाँ पे देखिए अब इस रेंज का ऊपर की तरफ का रेजिस्टेंस कौन सा है वो नोट करेंगे, और वो है 2440.65, 11 दिसंबर का क्लोजिंग है वो 2440.65। अब जब तक ऊपर की तरफ ये नहीं निकलेगा तब तक बड़ी तेज़ी नहीं होने वाली है, 2440.65। अब नीचे की तरफ स्टॉप लॉस का लेवल भी इंपॉर्टेंट है, वो क्या लेवल है उसके बारे में भी बात करेंगे। एंड स्टॉप लॉस का जो लेवल है वो क्या है वो मैं जल्दी से आपको बताता हूँ। It is 2270। जी हाँ, 2270। अब ये रेंज बन गई, रेंज किन के लिए बन गई, सबसे पहले स्टॉप लॉस लिख देता हूँ, it is 2270, 2270 and 2440, ये रेंज बन गई। मतलब कहने का मतलब क्या है, 2440 के आसपास आ गया। जो ट्रेडर्स है 2 दिन से लेकर 5 दिन तक काम करते हैं, वहाँ पे करेक्शन देखने मिला। इनफैक्ट आज के सेशन में भी 2440 के आसपास हाई लगा, बट वहाँ से स्टॉक करेक्ट हो गया एंड नीचे 3300 या फिर 2270 के आसपास आ गया, फिर से स्टॉक को खरीद लिया। अब ऊपर की तरफ शॉर्ट टर्म में 2440 को निकाल दिया, तो किस रेंज में स्टॉक जा सकता है ऊपर की तरफ, और जा सकता है सबसे पहले 2550 एंड 2680, 2550 एंड 2680, 2550 या 2700 मान लो, इस रेंज में स्टॉक आपको जाता हुआ दिख सकता है। अब जिनको इन्वेस्टमेंट करना है इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। फंडामेंटली अच्छा स्टॉक है, किस रेंज के आसपास आया तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आप कर सकते हैं।
2200 रुपये एंड 2000 इस रेंज के आसपास आपको स्टॉक मिलता है। तो आप बिना किसी इन्विटेशन के, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, या बिना किसी मतलब ज़्यादा दिमाग लगाए आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एंड जो भी इन्वेस्टमेंट करेगा you have to make sure आप कम से कम 3 महीने के लिए पोजीशन को होल्ड करेंगे, फिर ही हम उसे इन्वेस्टमेंट का दर्जा दे सकते हैं। ऑल्सो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे, जैसे IEX का स्टॉक जो है कर्व बना के ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा था, यहाँ पर नज़ारा टेक भी जो है उसी तरह से अपनी कर्व पैटर्न को कंप्लीट करते करते धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है। तो फंडामेंटली अच्छे स्टॉक में रहेंगे तो पैसे तो बनने वाले हैं। सो दोस्तों, वीडियो के माध्यम से जो जानकारी पेश की है पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।